नमस्कार दोस्तों मैं सुनिल चोधरी आच चुका हूँ जेडी अपरूड और एरा से रेजिस्टर एक नई गेटे टाउंशिप के साथ जो की 160 फिट और 200 फिट के कॉर्णर की टाउंशिप होने वाली है अगर आप कोई residential या commercial property देख रहे हैं investment या residence के परपस से वो भी 200 फिट और 160 फिट के कॉर्णर की टाउंशिप में तो ये वीडियो आप देख सकते हैं अगर आपका बजट 20 ला के अंदर है तो ये वीडियो आप देख सकते हैं अगर आपको बिंग रोड से कोई connectivity चाहिए या फिर डिंगी रोड के आसपास की कोई connectivity चाहिए जो कि नेशनल हाइवेव में connect होने वाला है तो ये वीडियो आप देख सकते हैं हम इस वीडियो में बात करेंगे इस टाउंशिप की location क्या है क्या यहां पर आसपास में government के plan है इसके बाद में इसका development किस तरीके का होने वाला है तीसरी चीज इसमें plot size आपको क्या मिलने वाली है और चोती चीज इसमें residential की क्या rate और commercial की क्या rate है हर एक चीज आपने detail में discuss करेंगे तो वीडियो पूरा जरूर देखिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो बात करते हैं location की अगर इसकी exact location की बात करें तो ring road से जो लाखना की तरफ रोड आ रहा है तो वहीं लाखना को cross करते ही अपनी township होने वाली है exact ring road से चार मिनिट की दूरी पर अपनी ये township है जैसा कि आप देख पा रहे हो यह अपने जो development किया है यह 200 feet की sector road की जगह छोड़के development किया है यहां से सीधा sector road आ रहा है 200 feet का जो अपने ring road से निकल कर सीधा पाड़िया की तरफ जा रहा है जो आगे डिगी road में जाकर connect हो रहा है इसके अलावा दूसरी connectivity है यहां से डिगी road की डिगी road से present time में लाखना से सीधा road आ रहा है और वहीं से अपनी सीधी connectivity मिल रही है डिगी road की इन future की बात करें तो township का दूसरा gate जो है 160 feet के sector road पे open हो रहा है जो अपना सीधा डिगी road में जाके connect हो रहा है तो यह यहां की present की connectivity है इसके अलावा आसपास की area की बात करें तो एक वाटिका सीधा road जा रहा है लाखनागाव से जो की यहां से वाटिका exact 6 km की दूरी पे होन 1.3 km रह जाएगी तो बहुत ही जबर्दस connectivity यहां पर आपको मिलने वाली है यूवन जोन की टाउंचिप है अगर आसपास में government के प्लान की बात करें तो जेपूर का सबसे बड़ा NRI कोलोनी का area यहीं अपनी टाउंचिप के पीछे की तरफ है मैं इसकी PDF सेंट कर दूंगा आप मुझे हाय करो वाट्सप पे तो NRI कोलोनी के बिलुकुल पास में अपनी टाउंचिप है NRI कोलोनी के बारे में आपको पता होगा जो अभी परताब नगर में है लगबद अंदर सवालाग से डेड़ लाग की रेटे हैं और वहीं बार की तरफ पीछे तरह जार के पास में एक अपने टाउंचिप से बार की तरफ एक इसकुल बना हुआ है जैसा कि आप देख पारे हो यह सरदार पटेल इसकुल है जो अपनी टाउंचिप की बाउंडरी के टच में होते हुए अभी परजेंट टाइम में रनिंग में है और इसी के पीछे की तरफ से एज 200 फिट रोड आगे जा रही है पाडिया की तरफ वहीं पर रिको का बहुत बड़ा एरिया गोर्मेंट ने रिजर्व कर रहा है इसके अलावा इसी रोड पर आगे की तरफ जेडे की खुद की कोलोनिया डवलप होई हुई है जैसे कि रोईनी नगर फर्स्ट सेकेंड कोलोनिया यहां पर डवलप हो चुकी है इसके लावा यह जो आप इसक्रीन पर रेट कलर देख रहे हो यह कॉमर्सिल बेट का कलर है जो कि गुवर्मेंट ने कुछ एरिया यहां पर रिजर्व कर रखा है तो यानि गवर्मेंट के बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट ह होने वाली है अगर टाउंचिप के डवलमेंट के बारे में बात करें तो सामने 200 फिट का रोड है यही पर अपना एंट्री गेट डवलप हो रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हो यह अपना एंट्री गेट डवलप हो रहा है और इसमें और फेसिलिटी की बात करें तो एक अपना गेट यह 200 पिट पर ओपन हो रहा है दूसरा टाउंसिक का गेट 160 पिट पर ओपन हो रहा है और उसी पर अपने commercial प्लोट अविलेबल है जिनके अगर size की मैं बात करूं तो 538 गज के आसपास उसकी commercial प्लोट की size होने वाली है और अंदर residential प्लोट की बात करूं तो 100 गज 111 गज 180 गज में इसमें mostly प्लोट अविलेबल है अगर present time की बात करूं तो लगबग 100 गज की प्लोट है वो sold out है 111 गज में भी एक दो प्लोट बचे हैं इसके लवा present time में 180 गज में कुछ इसमें प्लोट आ रहे हैं अभी फर्स जनवरी को इसका रह रहा आया था तभी यह लोंच हुई थी और आज इसमें लगबग 90 परशेंट प्लोट सोल्ड आउट है जी हां विदिन 10 डेज इसमें 90 परशेंट प्लोट सोल्ड आउट है क्योंकि इतनी बैठरें के नेक्टिविटी और रेट जो है वह बहुत ही चीप है अगर परजेंट टाइम की बात करें तो इसमें 180 गज में प्लोट अविलेबल है जो की 160 फिट और 200 फि यहां पर प्रोवाइड करवा रहे हैं चारों तरफ आउटर बाउंट्री जिस पर डेट फीट की फैंसिंग वाइरिंग है यहां पर गेट से एंट्री है जहां पर बूम बेरियर सीसी टीवी केमरा गार्ड यह फुली सेक्योर टाउंसिप है कोई आपके अनुमिति के बिन राजस्तान की सबसे चोड़ी सड़ा रिंग रोड 1180 चोड़ी की कनेक्टिवीटी यह आपको यहां से मिलती है जो कि अपनी चार मिनट की दूरी पर होने वाली है इसके लाव अगर अगर अधर फैसिलिटीज की बात करें तो अंडर ग्राउंड इलेक्रिसिटी, वाटर फ की प्राइज में अपनी टाउंचिप है अगर रेट की बात करें तो 19,950 की इसकी रेट है जो कि एक फ्रवरी से बढ़कर 2950 होने वाली है और इसमें कुछी प्लोट बचे हैं लगबग 10% के आसपास अभी इन्वेंटरी आरी है इसमें प्लोट की और फुल सेक्योरी अपन का में आपर चल रहा है इसके लाग कॉमर्शियल की रेट की मैं अगर बात करूं तो 3950 की इसकी कॉमर्शियल की रेट है एक ही प्लोट बचा हुआ है पर अपना ओपन हो रहा है जो कि सेक्टर रोड निकलने वाला है अपने 200 को को करता हो डायरेक्ट बिगई रोड को तो ब तो वह आप देख सकते हैं बहुत ही चीफ प्राइज की टाउंशिब है इसके अलावा इसमें कोई भी रजिस्ट्री चार्ज नहीं है कोई बोकरेज नहीं है कोई हिडन चार्ज नहीं है फ्री विजट है आप एक बार टाउंशिब पर आईए विजट कीजीए आज-पास क कर सकते हैं रेजिडेंशिल कर सकते हैं आप तो इसक्रीन पर देवे नमबर पर कोल कीजिए और एक बार टाउंशिप की विजिट कीजिए तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ तक के लिए धन्यवाद